हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे चावल के आटे के बहुत ही tasty और क्रिस्पी डोसे। ये डोसे झट से बनकर तैयार हो जाते हैं और इनको बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और इसमें एक कप चावल का आटा डालेंगे।
पहले इसमें हम एक कप पानी डालेंगे। पानी को हम एक साथ नहीं बल्कि थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे ताकि इसमें किसी भी तरह की गुठलियाँ ना पड़े। इसमें हम टोटल ढाई कप पानी डालकर इसका लिक्विड सा बैटर तैयार करेंगे। बैटर तैयार होते ही इसमें नमक स्वाद अनुसार, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक कटी हुई हरी मिर्च, एक कद्दूकस की हुई गाजर, आधी कटी हुई शिमला मिर्च और धनिया डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी इसमें डाल सकते हो और इसकी मात्रा को भी बढ़ा सकते हो। बैटर अभी भी गाढ़ा है, इसलिए मैं इसमें एक चौथाई कप पानी और डाल रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बैटर बिल्कुल इस तरह का पतला होना चाहिए, तभी हमारे डोसे अच्छे बनेंगे। अब हम एक पैन लेंगे और इसको अच्छे से गर्म करेंगे और थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको ब्रश की हेल्प से अच्छे से ग्रीस करेंगे।
गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और अपने बनाए हुए बैटर को इस तरीके से पैन में डालेंगे।
इस डोसे को बनाने के लिए आप किनारे वाला कोई भी नॉनस्टिक तवा भी यूज़ कर सकते हो। बैटर को अच्छे से डालने के बाद अब हम इसके ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसको ड्राई होने तक ऐसे ही पकने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा dosa अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको पलटेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले इसके किनारों को छुड़ाएंगे। इस तरीके से हम इसको धीरे-धीरे उठाकर पलट देंगे।
इसको पकने में सिर्फ दो मिनट का समय ही लगता है। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे चावल के आटे का क्रिस्पी और मज़ेदार dosa बनकर अब बिल्कुल तैयार है। इसी तरीके से हम सारे ही डोसे बनाकर तैयार कर लेंगे।
ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने सारे ही डोसे बनाकर तैयार कर लिए हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी और tasty बने हैं। और इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।